दोस्तो आज की इस वीडियो में आपको बहुत-बहुत स्वागत है चोटा सा वीडियो है एक जर्नल इन्फोर्मिशन आपको देने के लिए लीवर की जब प्रॉलम्स होती हैं तो उसमें कौन-कौन से टेस्ट होते हैं बेसिक से लेके एडवांस टेस्ट तक मैं आपको बताऊंगा शॉर्ट में इस वीडियो को खतम करेंगे तो सबसे पहली बात आती है जब लीवर के अंदर समस्या होती है तो दो टेस्ट बहुत कॉमन कराये आते हैं वो भी डोक्टर को खेर पता लग जाता कि हाँ भी लीवर की समस्या है पेट में भारी पंधाने लगा है जी कच्चा रहने लगा है उल्टी आने लगी है रंग पीला होने लगा है और पेट में इस एरिये में जो लीवर वाला एरिया है उसमें दर्द है बट जांचीरोथ इसलिए पढ़ते हैं कि एक बिमारी का इस्तर देखा जाए कि क्या वो Fatal liver grade 1 है, 2 है या 3 है उसको पीलिया तो है लेकिन देखा जाए कि उसको पीलिया कितना है वो कितना बढ़ा हुआ है कहीं 3 है यहां फे वो 4 है यह देखने के लिए कि बिमारी की पावर कितनी बड़ी हुई है, कितनी intensity की वो बिमारी है, उसी के हिसाब से treatment की duration निर्धारित की जाती है, और उसी हिसाब से treatment का जो medicines है वो निर्धारित की जाती है, दो जान सबसे common की जाती है, सबसे पहले LFT आती है, liver function test, जिसमें आप सबी बिले भूबिन देखते हैं, साथ में जहाँ पर suspect होता है, भहाँ पर hepatitis B और C की भी जान्च करवाई जाती है, तो इससे हमें एक liver की इस्तितिका पता लगता है, कि हमारा liver किस तरीके से function कर रहा है, ठीक है यह पता लगता है, liver कैसा काम कर रहा है, second एक जान्च कराई जाती है, ultrasonography, जो कि आप simply paid की एक ultra phone होती है, 500 रुपे से लेके 600 रुपे की 1000 रुपे की 1500 रुपे तक की जान्च होती है, simply खाली पेड जाईए, पानी पीके जाईए, maximum, उससे आपके जो liver की इस्तिति है, उसका idea लगेगा, कि liver के सूजन है, तो कितनी है, और liver का size कितना है, fatty liver grade 1 नहीं है, grade 2 है, और भी बहुत सारी चीज़े है, कि गौल ब्लेटरीक अंदर समस्या है तो नहीं है, वो सब पता लग जाती है, यह बहुत basic test है, generally अधिकतरीनी से काम चल जाता है, जहाँ पे patient को medicine दी है, अराम नहीं हो रहा है, तो और इसे उपर बढ़ा जाता है, जिसको ह advanced बीमारी के लिए देखी जाती है, तो यह लगभग 2500 रुपे से लेके 4000 रुपे तक की जांच अलग-लग cities में available होती है, तो इसमें भी कोई ऐसी problem नहीं होती है, इसके अलावा और जो जांच की जाती है, आप बड़ी स्थर पर अगर देखना चाहते हैं, तो CT scan करा सकते है MRI करवा सकते हैं, वो जांच निकले जहां पर हम इस्थिति क्लियर नहीं हुई है और patient को problem हो रही है, इवन उसको वहां पर भी कराते हैं, जहां पर malignancy का suspect रहता है, और देखा जाते हैं कि जो cells हैं, जो malignancy cells हैं, वो कितने area में value हुई है, तो CT scan MRI आप करवा सकते हैं, डोक् liver biopsium कराते हैं, यह सारी चीज़ें देखने के लिए होती हैं, कभी liver के अंदर कोई advanced विमारी तो नहीं चल लिए है, cancerous को नहीं हो चुका है liver, और इससे हमें और भी बहुत सारी चीज़ें पतालग सकती हैं, लेकिन 90% case में केवल जो starting की मैंने आपको जांच बताई हैं, LFK and sonography उससे से काम चल जाता है, तो यह liver की जांच थी, इसके अलाबा बोड़ी में और भी वह सरे बदलाव होते हैं, liver की वज़े से, के patient की CVC करवानी बहुत जरूरी है, patient की lipid profile करवानी बहुत जरूरी है, patient का lipase करवाना बहुत जरूरी है, तो साथ में और भी जांचेस देख रहे हैं, चैनल का जरूर सब्सक्राइब कीजिए, और इसी तरह की informative वीडियो पाने के लिए आप मेरे और वीडियो देख सकते हैं, liver को कैसे ठीक रखते हैं, क्या lifestyle अपना है, SGPT, SGOT कैसे कम होगा, इसके मैंने तमाम वीडियो मेडिसन के साथ साथ बनाए हैं, नमस् कर आफ.